अच में व il पालिऴिव और वंकम बैक्टू मै चैनल इस्ट्रागिटरीट। दोस्तो खबर आ धरिये कि कुरोना के भड़ते कहर के बीच बिहार में पंद्रह मैं तक लॉइठम का ऐलान कर दिया गया है कुरोना के बढ़ते कहर के बीच बिहार सरकार ने पूरे प्रदेश में 15 माई तक लॉक्डॉन लगा दिया है इसका ऐलान खुद मुख्य मंतरी नीतिसकुमार ने ट्वीट कर दिया बीते दिनों में ही पटना हाई कोट ने पूछा था कि सरकार लॉक किया है लॉक्डॉन की विस्त्रित गाइडलाइन जारी करने का आदेश दिया गया है मुख्य मंतरी नीतिसकुमार ने ट्वीट करके कहा कल सहयोगी मंतरीगर्ण एवं पदादिकारियों के साथ चर्चा के बाद बिहार में फिलहाल 15 मई 2021 तक पूरी तरह से लॉक्डॉन ल अफ्तार बेलगाम हो गई है लोग अपने मन के अनुसर काम कर रहे है ना तो कोई मास्क लगा रहा है और ना ही सोसल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहा है इसके साथ ही अस्पतालों में बेड़ और ऑक्सिजन की कमी के कई मामले सामने आ चुके है कोरोना संक्रमन की चेन उन्वाई करते हुए पटना हाई कोट ने महा धीवक्ता से कहा कि वो राज्य सरकार से बात करें और चार मई को बताएं कि राज्य में लॉक्डाउन लगेगा या नहीं यानि दोस्तो आज चार मई है संपून रूप से लॉक्डाउन खोशित कर दिया है सीम नीतिस कुमार ने हाई कोट ने कहा था कि अगर चार मई को कोई निर्ने नहीं आता है तो हम कड़े फैसले ले सकते हैं बिहार में कोरोना पॉजिटिव केसिस की संख्या पांच लाग पार हो चुकी है अब तक राज्य में पांच लाग 90,047 लोग कोरोना पॉजिटिव पाय जा चुके हैं इन में 3,99,559 लोग ठीक हो चुके हैं जबकि 1,7,666 लोग अब भी पॉजिटिव हैं राज्य में अब तक कोरोना से 2,821 लोगों की मौत हुई है बिहार में 3 मही तक रिकवरी रेट 78,29 है जबकि पॉजिटिविटी रेट 15,70 है तो दोस्तों ये जनकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी जनकारी के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें थैंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो